हेलो फ्रेंट्स हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ रिप्स में आपका स्वागत है आज हम फिर से आपके लिए हमेशा की तरह एक नया घ्रेलो उपाई लेकर आए हैं आज हम जो नुश्काफ के लिए लेकर आए हैं उसके प्रियोग मातर से ही आपकी तवचा चाहे कितनी भी खराब क्यों ना हो वो खिल उठेगी और आपका चेहरा चमक उठेगा और कोई भी कील मासा आपके चेहरे पर नहीं रहेगा आपकी रूखी और बेजान तवचा में भी चमक आ जाएगी तो दोस्तो शुरू करने से पहले हमारा आपसे निवे दिन है कि अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल हेल्थ टिप्स सब्सक्राइब नहीं किया तो करेपे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुँचती रहे तो दोस्तो शुरू करते हैं इसमें आपने सबसे पहले एक खीरा लेना है और उसका रास निकालना है खीरे का रास कम से कम तीन चमच हो उसके बाद आपने एक चमच घुलाब जल लेना है और एक चमच गिलसरीन लेनी है इसके बाद आपने तीनों को अच्छे से मिक्स करना है जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो उसे अपने चेहरे पर अच्छे से लगाना है और उसके बाद चेहरे को सूखने देना है तो दोस्तो कम से कम 20 मिनट तक आपने इसे चेहरे पर लगाई रखना है जब चेहरा सूख जाए तो इसे ठंडे या गुनगने पानी से दोह कर धीरे धीरे मुलाइम कपड़े से साफ करना है ऐसा आपने सिर्फ साथ दिन करना है ऐसा करने के बाद आप देखोगे की आपकी रूखी बेजानत बचा खिल खिल चुकी होगी और चमक भी उठी होगी तो दोस्तों कैसा लगा आपको हमारा ये नुस्का क्रिपे हमें अपने कमेंट कमेंट बॉक्स में जुरूर बेज़ें ताकि हम आगे भी और अच्छे अच्छी वीडियो बनाकर आप तक पहुंचाते रहें